नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की चाल में चर्चा करेंगे यहां पर कम्युनिटी बाजार के बारे में। जानेंगे कि कम्युनिटी बाजार शाम के कारोबारी सत्र में कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और कौन सी हॉट कमोडिटी बनी हुई है इस समय जो आगे जाके आपको अच्छा मुनाफा देगी और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय रहेगी, ये सब जानेंगे। और आज कम्युनिटी बाजार पर चर्चा करने के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं बाजार के जाने माने और केडिया एडवाइजरी के मैनेजिंग डायरेक्टर अजय केडिया जी। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका मार्केट टाइम्स टीवी पर।
नमस्कार।
अजय जी, सबसे पहले अगर कम्युनिटीज में वीट की बात की जाए, गेहूं की बात की जाए, तो सरकार का अभी फैसला आया है कि सरकार कम मात्रा में गेहूं के निर्यात की अनुमति दी है। ज्यादातर बांग्लादेश हुआ या छोटे छोटे देश हुए, उनको अनुमति दी जा चुकी है। तो इसमें आपको क्या कहना है, क्या अब गेहूं के जो प्राइसेस हैं वो कुछ बढ़ जाएंगे जो निर्यात चालू हुआ है अभी फिर से?
गेहूं में अगर हम देखें तो हमारी पोजीशनिंग थी वो काफी कंफर्ट भरी थी, ऐसा कुछ नहीं था कि हम लोग बहुत ज्यादा शॉर्टेज में है।
जी।
लेकिन ग्लोबल मार्केट में जिस ढंग से यूक्रेन और रशिया की त्रासदी आई तो सबकी उम्मीद इंडिया से ही थी। इंडिया ने खुले हाथ से export भी किया, बट जिस ढंग से हीट वेव का कंसर्न समझ में आया और प्रोडक्शन में हम देख रहे हैं कि थोड़े लॉसेस या यील्ड में लॉसेस है, तो प्रिकॉशनरी स्टेप लिया गया ताकि हमारे यहाँ पे किल्लत ना हो।
जी।
बट साथ में हमने ये भी कहा था भारत ने कि अगर किसी को रिक्वायरमेंट रहेगी तो हम सिचुएशन देखते हुए इसको ओपन रखेंगे। तो मुझे लगता है ये जो स्टेप लिया गया है एक ह्यूमन ग्राउंड पे लिया गया है।
जी।
प्लस अब अगर हम देखें हमारे इधर भी सिचुएशन फूड ग्रेन्स की अगर हम बात करें तो काफी कंफर्ट जोन में है हम लोग। तो I think ये स्टेप काफी welcome step है। इससे इंटरनेशनल में भी हमारी भूमिका, हमारा रोल काफी स्ट्रांगली देखा जाएगा और साथ में हमारे यहाँ पे भी कंट्रोल्ड में है, क्योंकि बीच में हमने जो गिरावट देखा था, हमने पहले भी कहा था कि 2100 के नीचे जाता हुआ नहीं दिखता ग्लोबल मार्केट की सिनेरियो को देखते हुए, जो ऊपर में 2600 भी नहीं जाएगा।
जी।
बट मुझे लगता है ये स्टेप से कहीं ना कहीं वीट के प्राइसेस को एक सपोर्ट मिलेगा।
जी। अजय जी, कुछ डीलरों का ये कहना है कि export पर जो प्रतिबंध लगा था उससे पहले ही एक्सपोर्टर्स ने पोर्ट्स पर ज्यादातर अपना गेहूं पहुंचा दिया था, इसलिए कांडला और मुंद्रा बड़े जैसे बड़े पोर्ट्स पर बहुत सारे गेहूं का स्टॉक पहले से ही मौजूद था और सरकारी ने जो फैसला लिया है ये इसलिए लिया है जिससे कि जो गेहूं वहां पर पहले से ही रखा हुआ है वो मानसून की वजह से, बरसात की वजह से खराब ना हो, क्योंकि अगर वो गेहूं वापस ले जाया जाएगा तो जो व्यापारी है उनकी जो शिपमेंट कॉस्ट है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी। तो क्या ऐसी भी संभावना है, क्या इसी वजह से सरकार ने ये फैसला लिया है या फिर जो नीडिंग कंट्रीज हैं उनको राहत पहुंचाने के लिए ये फैसला लिया गया है?
इसलिए देखो दोनों ही पॉइंट है। पॉइंट ऑफ अगर हम कमर्शियल देखें ये भी है, और नीडी कंट्री के लिए इंडिया ने कभी भी अपना हाथ पीछे नहीं किया है, इनफैक्ट सपोर्ट ही किया है।
जी जी।
तो I think पहली प्रायोरिटी है वो इंटरनेशनल की रिक्वायरमेंट है। एंड सेकेंडली ये भी देखा गया है कि हमारे जो व्यापारी वर्ग है या फार्मर है या ट्रेडर है, इनका नुकसान नहीं है, क्योंकि एकाएक जब ये स्टेप लिया गया था तो एक असमंजस जैसा माहौल बन चुका था कि अब जो पोर्ट पे माल पड़ा उसका क्या होगा।
जी।
साथ में हमने देखा कि तुर्की से जो रिजेक्शन भी हुए थे वो इसी कुछ ग्राउंड पे हुए थे कि कुछ डैमेजेस है या कुछ मतलब क्रॉप खराब है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी।
और साथ में मानसून सामने एक्टिव है, टाइम पे है, तो जो ये विंडो ओपन हुआ है ये काफी बड़ा एक रिलीफ देगा। तो I think काफी बेहतरीन और सपोर्टिव स्टेप है जो व्यापारी के लिए भी अच्छा है और दूसरे जो नीडी कंट्रीज है उसके लिए भी अच्छा है।
जी जी। अजय जी, अगर एडिबल oil पैक की बात करें तो एडिबल oil पैक पर हमने सरकार के काफी फैसले आते हुए देख लिए हैं। सरकार ने रिसेंटली अभी सीपीओ की जो बेस import price है उसको कम किया है, सोया oil का बढ़ाया है। वहीं इससे पहले सरकार ने 20 लाख टन की आयात करने के लिए उस पर शुल्क मुक्त कर दिया था उसको। तो ऐसे में क्या लगता है अब खाद्य तेलों का बाजार कैसा रहेगा?
खाद्य तेल में हमने पहले भी कहा था कि आप लॉन्ग टर्म व्यू अपना मंदी का बना के चलिए, Because no doubt हमने पहला चीज है हमारे यहाँ पे अप्रैल मई में हमने जो टेम्परेचर हाई होते हुए देखा जिसकी वजह से demand में ड्रॉप था।
जी। जी।
सेकेंडली सभी गवर्नमेंट ने, ना कि इंडिया, सभी ग्लोबल गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए हैं, चाहे import ड्यूटी को लेकर लिए हैं या इंडोनेशिया ने export ओपन करके लिया है, तो सभी स्टेप ले रहे हैं कि एडिबल के भाव में गिरावट आई।
जी।
लेकिन सबसे बड़ा कारण है वो crude oil है।
जी।
कच्चे तेल में हम देख रहे हैं कि डिस्पाइट यूरोपियन सैंक्शंस के बावजूद हमने देखे जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं उससे मार्केट में दबाव बन रहा है और $120 के बाद अब हम इसमें भारी गिरावट देख रहे हैं। तो माना यह जा रहा है कि अगले 2-3 महीनों में अगर कच्चे तेल में बड़ी गिरावट आती है तो पाम oil का जो कंजम्पशन बायोफ्यूल के लिए हो रहा है वहां पे कमी आएगी।
जी।
गवर्नमेंट ने भी जो टैक्सेस को लेकर या टैरिफ को लेकर जो स्टेप्स लिए हैं ये भी प्राइसेस को कूल ऑफ करेंगे। तो मुझे लगता है अगले 10-12 दिन तक प्राइसेस थोड़े स्टेबल जरूर है, बट गवर्नमेंट की नजर इस पर बिल्कुल है और धीरे धीरे फंडामेंटल भी बेरिश होते जा रहे हैं।
जी।
तो मेरी सलाह रहेगी एडिबल oil से थोड़ा दूर रहना चाहिए, प्राइसेस में गिरावट रहेगी।
जी।
और सबसे बड़ा बेंचमार्क जो चेंज होगा वो होगा सोयाबीन की सोइंग। तो से ऊंचे भाव और अच्छे भाव है as compare to other crop, soybean की जो सोइंग है वो इस बार अच्छी रहने की उम्मीद है, जिससे भी हम एक प्राइसेस पे कूल ऑफ देखेंगे, जैसे हमने पिछले साल रायड़ा मस्टर्ड की सोइंग बढ़ने से देखी थी।
जी। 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 अजय जी, कॉटन की बात की जाए तो एक समय वो भी आया था जब हमने एमसीएक्स कॉटन को 50,000 के पार जाते हुए देखा था, लेकिन आज देख रहे हैं कि 43,000 के लेवल्स पर ही ट्रेड कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है ये कौन से फैक्टर्स हैं जो कॉटन की प्राइसेस को नीचे लेके जा रहे हैं?
देखिए, कॉटन में अगर हम देखें तो पिछले 15 दिन के अंदर ही ये बड़ी गिरावट आई है।
जी।
इसमें दो मेजर फैक्टर है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। सबसे पहले एक्सटर्नल फैक्टर की बात करें तो हमने देखा था कि अप्रैल एंड में टेक्सास के अंदर ड्रॉट कंडीशन की बनने की वजह से प्राइसेस ने 135 सेंट से 150 सेंट का लेवल दिखा दिया था। बट अब अगर हम देखें तो फेवरेबल वेदर कंडीशन है मिसिसिपी में, टेक्सास में, जिसकी वजह से सोइंग है वो एवरेज के मुकाबले काफी ज्यादा 54% के आसपास की लास्ट रिपोर्ट के अनुसार जो रिपोर्ट आई हुई है यूएसडीए की, उसके हिसाब से सोइंग अच्छी हुई है।
जी। जी।
अगर सोइंग अच्छी होती, क्योंकि बस नेचुरल भाव भी अच्छे हैं तो सोइंग बढ़ के आनी है। इसके से इंटरनेशनल के भाव में हमने 150 का जो हाई मारा था वहां से हमने ऑलमोस्ट 134 का लेवल देखा है और टेक्निकली माना जा रहा है कि 130 का लेवल तोड़ने पे हम 118 से 116 का लेवल भी देख पाएंगे।
जी। जी।
वहीं घरेलू मार्केट में भी हमने देखा ऊंचे भाव की वजह से इस बार बम्पर सोइंग रहने की उम्मीद है।
हम्म।
नो डाउट एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो 20-25% की तेजी बताई जा रही थी एरिया के अंदर, उतना तो नहीं लगता है, because cotton के मुकाबले अगर हम oil सीड की बात करें या हल्दी है, soyabean है, बाकी कंपल्सर्स है, तो सभी जगह पे एरिया थोड़ा थोड़ा कट भी रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
एवरेज बात करें तो 12 से 15% के आसपास का एरिया में बढ़ोतरी आएगा, जिसकी वजह से डोमेस्टिक मार्केट में गिरावट है।
हम्म। हम्म।
सेकेंडली, गवर्नमेंट ने भी इस चीज को भांपते हुए जो स्टेप लिए हैं, जैसे import duty scrap, import open करना, जिसके बाद हमने ताइवान से कुछ इंपोर्ट्स भी यार्न और पॉलिस्टर होते हुए देखा है।
जी। जी।
सेकेंडली, गवर्नमेंट ने अब जो एक्सपोर्ट्स के ऊपर भी जो कड़ी नजर रखी है वो भी इंपॉर्टेंट है। स्टॉक लिमिट, इनफैक्ट मैं बताना चाहूंगा कल एक्सचेंज ने जो स्टेप लिया है लिमिट्स को लेकर, ये भी कहीं ना कहीं एक welcome step है कि कहीं ना कहीं जो मार्केट में इनकेस अगर किसी ने कुछ बड़ी पोजीशन बना रखी है तो वो लीवरेज आउट हो और प्राइजेस में थोड़ा कूल ऑफ मिले।
हम्म। हम्म।
तो उसी के लिहाजे आज हमने 44,000 का लेवल ऑलमोस्ट छूते हुए देख चुके हैं। तो टाइमिंग मुझे लगता है अगला हफ्ता 10 दिन कॉटन पे दबाव बना हुआ रहेगा।
जी। अजय जी, क्या कॉटन में जो ये नरमी आ रही है तो क्या इसका असर कहीं ना कहीं बिनौला खल पर भी पड़ेगा या फिर बिनौला खल अपने अलग फैक्टर्स के साथ ही ट्रेड करेगा?
देखिए, पहला चीज आप समझिए, जिस ढंग से कॉटन ने मार्च के बाद जो तेजी दिखाई है उतनी बिनौला खल ने नहीं दिखाई है।
हम्म। जी। जी।
अगर हम बिनौला खल और कॉटन के रेशियो की बात करें तो ये 2018 की याद वापस ताजा कर देता है, क्योंकि तब भी हमने 1.94 के आसपास का ये रेशियो बनते हुए देखा था और उसके बाद गजब तरीके से ये रेशियो में फॉल आया था।
हम्म। हम्म। जी।
और जब जब ये रेशियो में फॉल आता है उसका मतलब है कॉटन में गिरावट और कॉटन सीड oil केक में तेजी।
हम्म। जी।
इनफैक्ट आज का ही सामने सामने का उदाहरण लेते हैं, जहां पे हमने कॉटन में तो पिछले 2 दिन से गिरावट देख रहे हैं, but cotton seed oil cake में कल की गिरावट के बाद आज मार्केट उठता हुआ दिखाई दे रहा है।
हम्म। ji. हम्म।
सेकेंडली, 15-20 June onwards milking season start हो जाएगा, जो धीरे धीरे demand बढ़ेगा। हमने आपके चैनल पे पहले बताया भी था कि मार्केट में तेजी का रुख है, जो 4000 तक का लेवल हमें मार्च तक दिख रहा था, बट जिस ढंग से हमने एकाएक बड़ी तेजी 3400 का लेवल जनवरी में देखा था, तब हमने क्लियरली कहा था कि मार्केट फरवरी, मार्च और अप्रैल जब तक 3400 का लेवल तोड़े नहीं ऊपर में और 3000 का लेवल नीचे में नहीं तोड़े, मार्केट दायरे में रहेंगे।
जी। जी।
एनसीडीएक्स पे अच्छी क्वांटिटी होने की वजह से, कम क्वालिटी का माल होने की वजह से हमने ये गिरावट देखी थी, जो 2700 2750 का एक नया दर बना चुकी है।
जी।
तो I think 2700 2750 के नीचे भाव जाता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और 15 जून के बाद, 12-15 जून के बाद धीरे धीरे हम देखेंगे demand भी बढ़ेगी, क्योंकि आज भी हमारे पास 4 महीने का टाइम है और जो स्टॉक है वो हमारे पास 1 से 1.5 महीने के ज्यादा स्टॉक नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि जैसे जैसे हम जुलाई अगस्त में पहुंचेंगे demand और बढ़ेगी और भाव में तेजी आएगी।
हम्म। हम्म।
बट एज ऑफ now 3050 का एक हर्डल है और उसके ऊपर 3200, तो टाइम भी मुझे 3050 लगता है।
हम्म।
एंड लास्ट इसमें एक चीज ऐड करना चाहूंगा, वो है दिसंबर वायदा।
हम्म। जी।
दिसंबर वायदा जिस तेजी से खुला है, 2400 का भाव खुला है, तो ये याद दिलाता है पिछले साल भी ऐसा ही हुआ था, 180 रुपए की तेजी से नया मंथ खुला था, जिसका मतलब है मार्केट में तेजी का रुख आगे भी कायम रहेगा।
जी। हम्म। जी। अजय जी, ग्वार कॉम्प्लेक्स की बात की जाए तो ग्वार कॉम्प्लेक्स में क्या लगता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि कल के कारोबारी सत्र में तो ग्वार कॉम्प्लेक्स 11,000 के भी नीचे लुढ़क गया था, आज कुछ रिकवरी दिखी है, तो आपको क्या लगता है ये जो ग्वार कॉम्प्लेक्स ये यहाँ पे कुछ हल्की सी थोड़ी धीमी गति के साथ ट्रेड कर रहा है, तो क्या अब ग्वार में आगे ऐसे ही कारोबार रहेगा या फिर ग्वार में यहाँ से अभी अच्छी तेजी भी देखने को मिलेगी?
To be very frank, in my knowledge जो मई मंथ में डिटोरेशन हुआ था, that was totally surprise for the market, because हमारा भी उम्मीद यही था कि गवार सीड नीचे में अगर हम बात करें तो ये 6000 के नीचे नहीं जाएगा, 6400 के ऊपर नहीं जाएगा, ये दायरे में हम देख रहे थे।
hmm. जी। जी।
बट मई में 3 नए डेवलपमेंट हुए। पहला है पीक मार्जिन का, जैसे हमने देखा नया रूल बना है, उसके हिसाब से हमने देखा कि पूरे मार्केट में एक क्रैश जैसी सिचुएशन बनी, जो equity, कमोडिटी एंड करेंसी के अंदर हम लोग बड़ा करेक्शन देखा, जिसकी वजह से गवार में भी गिरावट आई थी।
हम्म। जी। जी।
सेकेंडली हमने देखा कि export यूएस से काफी अच्छा हो रहा था, बट पिछले हफ्ते 2 रिग काउंट्स में गिरावट आई, तो हम बोल सकते हैं 33 हफ्तों के बाद पहली बार ऐसी गिरावट देखी, जिसकी वजह से सेंटिमेंट खराब हुआ।
हम्म। हम्म।
और तीसरा और आखिरी कारण मुझे जो लगता है वो लगता है एल्गो ट्रेड, जिस ढंग से वॉल्यूम काफी सेलो हो चुके हैं।
हम्म।
और अगर हम गवार से गवार गम रेशियो की बात करें तो 1.94 टच होने के बाद एक सेलिंग प्रेशर दिख रहा था।
जी। हम्म।
एल्गो के हिसाब से अगर हम सेलिंग करते हैं उसका मतलब है गवार गम को बेचो और गवार सीड खरीदो, और ऐसा ही हुआ कि ये रेशियो 1.69 1.7 तक चली गई थी, जिसके चलते पिछले 2-3 दिनों के अंदर ही हमने गवार गम में बड़ी गिरावट देखी, जो 11,000 का लेवल तोड़ दिया था।
जी। जी। हम्म।
बट कहीं ना कहीं अब ये रेशियो सपोर्ट दिखा रहा है और प्राइजेस के अंदर अब हमें लगता है कि गवार गम प्रोसीड करेगा। वीकली बेस पे 11,000 के ऊपर होल्ड करना काफी स्ट्रांग सिग्नल है गवार गम के लिए, जो वापस हमें लगता है कि 2-5 दिन 10 दिन लगेगा। पेशेंस से इसको होल्ड करना चाहिए क्योंकि मानसून अच्छा है, फार्मर्स अदर क्रॉप्स के ऊपर ज्यादा डिवाइड करेंगे।
जी।
सेकेंडली export demand हमारी धीरे धीरे बढ़नी है आगे, क्योंकि यूएस में रीड काउंट कंटिन्यू बढ़ रहे हैं, जिसका मतलब है आगे गवार का भविष्य अच्छा है। बट उसको आप जुलाई अगस्त तक का व्यू पकड़ के चलिए, ना कि 1-2 दिन के व्यू के साथ।
जी जी। अजय जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे, आप वो कौन सी कमोडिटीज बताना चाहेंगे इस टाइम, वो कौन सी हॉट कमोडिटीज हैं जो आज के समय में भी और लॉन्ग टर्म में भी निवेशकों को अच्छे से अच्छे मुनाफा दे सकती हैं?
देखिए 2022 मुझे लगता है agri कमोडिटी के लिए सबसे अच्छा रहेगा। नो डाउट गवार तो सबके जबान पे है, पर मुझे लगता है कि आपको 10 से 12 जून के लिए वेट करना चाहिए क्योंकि monsoon is most important.
जी।
But फिर भी अगर हम देखें तो मसालों में जो करेक्शन हमने पहले भी आपको आगाह किया था कि मसालों में बड़ा करेक्शन है, तो वो अभी भी जारी है।
जी।
200-300 पॉइंट की और गिरावट मिल जाए या 200-300 पॉइंट अगर हम छोड़ सकते हैं तो मुझे लगता है मसाले में धीरे धीरे एक बार लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी तेजी बनी है। कैस्टर अभी भी अच्छा लगता है मुझे, और मेंथा में वापस बाइंग बनती।
जी।
गवार में मुझे लगता है कि एक वीक का वेट करना चाहिए, तो वहां पे मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी आ जाए। और पूरे कमोडिटी मार्केट में जो अभी एक्सचेंज पे ट्रेडेड है ये कहीं ना कहीं आगे फ्यूचर बढ़िया है। इमीडिएट के हिसाब से मैं बात करूँ तो कैस्टर मुझे एक अच्छा लगता है 7800 के लिए।
जी।
और सेकंड मुझे लगता है कि अगर हम कॉटन की बात करें तो उसमें बिकवाली करके चल सकते हैं, जो 43,200 से 43,500 तक का लेवल दिखा सकता है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया अजय जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए।
धन्यवाद।